मैं एडवोकेट सुमित कुमार झा आप सभी का अपने YouTube channel book अपने लॉ में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। आप सब जानते हैं कि मेरा चैनल लॉ से रिलेटेड है, इस पर हम कानूनी जानकारी देते हैं, लीगल प्रोविजन को डिस्कस करते हैं। अभी हम नया कानून जो आया है 1 जुलाई 2024 से लागू हुआ है, अभी हम उसको पढ़ रहे हैं। हम उस सेक्शन पर ज़्यादा फोकस कर रहे हैं जो बिल्कुल ही नया है या फिर उसमें कुछ बदलाव हुआ है, जो पहले था लेकिन उसमें बदलाव हुआ है। आज का हमारा टॉपिक होने वाला है कि अगर PublicServant को, यानी कि सरकारी सर्वेंट का मतलब नौकर होता है, लेकिन सरकारी कर्मचारी को आप मारपी मारते हैं, उनके काम करने में बाधा डालते हैं, उनको उनसे गाली गलौज करते हैं, तो आपको क्या सज़ा मिलेगी। देखिए, गाली गलौज करते हैं उसकी अलग धारा है, चोट पहुंचाएंगे उसकी अलग धारा है, और गंभीर चोट पहुंचाएंगे उसकी अलग धारा है, और तीनों का punishment भी अलग अलग है। ठीक है, तो बी केयरफुल, आप एकदम ध्यान से सुनिए। सबसे पहले कि अगर उस व्यक्ति को, PublicServant को, सरकारी कर्मचारी को उसके काम से रोकने के लिए आप उस व्यक्ति को हर्ट करते हैं, यानी कि मारते हैं, ठीक है, हर्ट और Gervious हर्ट में क्या अंतर है ये हमने आपको पहले बता दिया है। ठीक है, अभी आपको Gervious हर्ट जानने के लिए सेक्शन तीन सौ, पहले 324 था ipc का और अभी वो 116 में है। ठीक है, तो उसका अपना देखना होगा आपको कि उसका क्या पैरामीटर है। और हर्ट मतलब होता है जो एकदम छोटा सा चोट हो, ठीक है, और Gervious हर्ट का मतलब होता है कि उसको आपने ज़्यादा चोट पहुंचा दी, गंभीर चोट पहुंचा दी। ठीक है, तो यदि आपने उसको चोट पहुंचाया है तो आप पर धारा लगेगी 332, यानी पहले लगती थी ipc की 332 और अभी की धारा लगेगी यानी bns की, bharatiya Nyaya Sanhita की 121। क्या लग, कौन सी लगेगी? 121। ठीक है, तो इस 121 को आपको याद रखना है। अब तो 121 के तहत जो आपको सजा मिलेगी, अगर हर्ट पहुंचाते हैं तो ये पहले 3 साल था, अब ये बढ़ करके हो गया 5 साल, यानी कि आपको 5 साल तक के लिए जेल जाना पड़ सकता है। ठीक है, अगर आप उसको हर्ट करते हैं तो, यानी कि छोटा मोटा चोट पहुंचाते हैं तो। अब Gervious हर्ट की बात आ गई, यदि Gervious हर्ट पहुंचाते हैं तो कम से कम 1 साल के लिए आपको जेल जाना होगा और ज़्यादा से ज़्यादा आपको 10 साल तक की सज़ा हो सकती है। ठीक है, तो ये इसमें बदलाव हो गया, यहाँ पर दो बदलाव देखने को मिला, यानी कि अगर हर्ट है तो पहले कौन सा था, 332 में क्या था, जो आपको 3 साल की जेल हो सकती है मैक्सिमम, लेकिन अभी क्या है कि इसको बढ़ा दिया गया 2 साल। 121 में, 121 में क्या लिखा है कि आपको सजा हो सकती है 5 साल की। ठीक है, और फिर लिखा गया है कि अगर Gervious हर्ट करते हैं तो Gervious हर्ट में पहले था कि कुछ भी मिनिमम नहीं था, ठीक है, मैक्सिमम ही सीधा 10 साल था, अब मिनिमम 1 साल से कम की नहीं होगी और 10 साल से ज़्यादा की नहीं होगी अगर Gervious हर्ट पहुंचाते हैं तो, और फाइन भी लगाया जा सकता है, फाइन डिसाइडेड नहीं है। अब एक धारा और लगती है, वो एक धारा होती है, पहले जो थी वो था 353, ज़्यादातर इसका उपयोग पुलिस के साथ अगर आप झगड़ा करते थे तो वो लोग 353 लगा देते थे। 353 लगाना इसीलिए आसान है क्योंकि इसमें असल्ट की बात आती है। असल्ट आप कैसे, असल्ट का मतलब होता है आप किसी को डरा रहे हैं, धमका रहे हैं, आप मुंह से भी डरा धमका सकते हैं, जरूरी नहीं कि आपको इंजरी हो, आपको चोट लगे। लेकिन सेक्शन 332 लगाने में क्या होता था कि उनको इंजरी जो है वो दिखाना पड़ेगा, ठीक है, यानी कि जो आपका 121 है bns का उसमें। पर अब का जो 132 है ठीक है, जो IPC का तीन सौ तिरपन था, इसमें क्या होता है कि असल्ट, डरा दिया हमको, डराया हमको, धमकाया हमको, रोका हमको, काम नहीं करने दिया। और क्रिमिनल फोर्स, क्रिमिनल फोर्स मतलब होता है कि धक्का मुक्की भी हो गया, चोट नहीं लगा, हर्ट नहीं हुआ, लेकिन आपने क्रिमिनल फोर्स का इस्तेमाल किया, आपने उन्हें रोका, काम करने से रोका, ठीक है, किसी भी PublicServant को, किसी भी सरकारी कर्मचारी को, तब आपको जो सजा होगी वो होगी दो साल की, जो कि पहले भी दो साल ही था तीन सौ तिरपन में, और फाइन आपको हो सकता है। I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, जिसमें ज़्यादातर जो सेक्शन था वो तीन सौ तिरपन यूज़ होता था, ठीक है, और तीन सौ बत्तीस का भी लेकिन कम इस्तेमाल होता था। तो अब तीन सौ तिरपन की जगह पर क्या आ गया, एक सौ बत्तीस, दो साल की सज़ा, और तीन सौ बत्तीस की जगह पर आ गया एक सौ इक्कीस, यानी कि अगर हर्ट है तो पाँच साल, अगर उससे ज़्यादा है तो एक साल कम से कम, और ज़्यादा से ज़्यादा दस साल की सज़ा आपको हो सकती है। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। हो सकता है तो सबसे ज़्यादा जो मारपीट पर लगाए जाने वाला सेक्शन था, यानी कि तीन सौ तेईस था, ठीक है, तीन सौ चौबीस था, तीन सौ पच्चीस था, हाँ, ये सब सेक्शन मारपीट में लगाया जाता था, पाँच सौ छः था धमकी देना, ये सब। तो हम एक ऐसा वीडियो बनाएंगे कि जिसमें कि एक ही सेक्स, एक ही वीडियो में चार पांच सेक्शन कवर हो जाए, यानी कि मारपीट, जैसे कि तीन सौ तेईस था, ठीक है, तो तीन सौ तेईस आपका अभी आ गया एक सौ पंद्रह में, ठीक है, मतलब मारपीट करना, वॉलेंट्री कॉजिंग हर्ट, ये सब। तो ये सब हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे, ठीक है। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही, जय हिंद।